दोस्तों, केरला के अंदर nipah virus का आउटब्रेक चल रहा है और जैसा कि आप जानते हैं दो लोगों की वहां पर मृत्यु भी हो चुकी है और ये पहली बार नहीं है कि केरला के अंदर nipah virus का के हिसाब की वजह से वहां पर इन्फेक्शन फैल रहा है। दोस्तों, केरला में ऐसे पहले भी हमने केसेस देखे हैं, लेकिन यहां पर एक इंपॉर्टेंट टेक्नोलॉजी या फिर आप कहना इंपॉर्टेंट टर्म न्यूज में है monoclonal antibodies. आखिर monoclonal antibodies क्या हैं और एंटीबॉडीज की काफी चर्चा जब कोरोना वायरस फैल रहा था तब भी काफी ज्यादा हुई थी। आज हम देखेंगे, बड़ा सिंपल सा टॉपिक है ये, monoclonal antibodies आखिर है क्या। तो यहां पर चर्चा को शुरू करते हैं। आप सभी का स्वागत है दोस्तों, आप हैं मेरे साथ, मेरा नाम है सुमित और आप देख रहे हैं UPSC Unstoppables. ठीक है, अगर यहां पर शुरुआत करें एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखते हैं तो मेंस 2021 के अंदर जीएस पेपर थ्री के अंदर साइंस एंड टेक्नोलॉजी के पार्ट में यहां पर आपको बायोटेक्नोलॉजी से क्वेश्चन देखने को मिलेगा। monoclonal antibody जो टॉपिक है ये भी बायोटेक्नोलॉजी से ही जुड़ा हुआ क्वेश्चन है और आप देखेंगे कि स्पेस साइंस, उसके अलावा कंप्यूटर साइंस से जुड़े हुए कुछ क्वेश्चंस, बायोटेक्नोलॉजी से जुड़े हुए कुछ क्वेश्चंस, इस तरह के यानी कि आईटी फील्ड के, स्पेस फील्ड के क्वेश्चंस और बायोटेक्नोलॉजी के क्वेश्चन पेपर में आते रहते हैं, क्योंकि ये सब लेटेस्ट और एमर्जिंग टेक्नोलॉजीज हैं जो आगे चल के हमारे फ्यूचर पे बहुत गहरा इंपैक्ट डालने वाली हैं। इसलिए ये सारी जो टेक्नोलॉजीज हैं ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से और हमें इनको अच्छे से समझना चाहिए। ठीक है, अगर बात करें प्रीलिम्स 2023 की तो यहां पर एरियल मेटाजिनोमिक्स पर क्वेश्चन पूछा गया है। ठीक है, चलिए, तो यानी कि डीएनए सैंपल्स हवा में से किसी एरिया में कैसे कलेक्ट कर सकते हैं किसी के, उस चीज पर, उस टेक्नोलॉजी पर क्वेश्चन पूछा गया है। और जाहिर सी बात है जीएस पेपर थ्री के अंदर ये कवर होने वाला है साइंस एंड टेक्नोलॉजी के पार्ट में। ठीक है, चलिए, तो आगे अगर बढ़े, यहाँ पर हमारा जो डिस्कशन रहने वाला है, हमारा डिस्कशन रहने, डिस्कशन रहने वाला है कि हम देखेंगे थोड़ा सा कि ये आखिर nipah virus होता क्या है, ताकि ताकि एग्जाम में कल को कोरोना वायरस और nipah virus पे अगर आधार बनाकर क्वेश्चन पूछता है प्रीलिम्स में तो हम उसको आंसर कर पाएं। एंटीबॉडीज क्या होती हैं, क्योंकि monoclonal antibodies अगर समझना है तो उससे पहले ये भी पता होना चाहिए कि एंटीबॉडीज क्या होती हैं। फिर देखेंगे कि monoclonal antibodies की चर्चा आखिर क्यों हो रही है, और उसके बाद देखेंगे कि एंटीबॉडीज काम कैसे करती हैं, और उसके अलावा monoclonal antibodies जो हैं ये बनाया इनको कैसे जाता है, इसको यहां पर देखेंगे। अगर यहां पर बात करें तो कहता है कि अभी केरला के अंदर जो पेशेंट्स हैं उनके लिए सरकार ऑस्ट्रेलिया के पास सरकार ने मंजूरी दे दी है कि आप monoclonal antibodies का इस्तेमाल कर सकते हैं। और भारत के अंदर अभी सिर्फ 10 डोजेज बची हैं, ठीक है, 10 लोगों के लिए ही monoclonal antibodies अभी यहां पर है एंटीबॉडीज। अब यहां पर सरकार ने कह दिया है कि आप क्या करिए, 20 और डोजेज लेकर आइए, monoclonal antibodies का आप इस्तेमाल कर सकते हैं और ऑस्ट्रेलिया से आप इसको ले सकते हैं, ठीक है। और दो लोगों की अभी तक मृत्यु हो चुकी है, तो यानी कि monoclonal antibodies लोगों में डाली जाएगी ताकि वो वायरस से फाइट कर सकें। अब अगर यहां पर बात करें, थोड़ा सा आइडिया लेते हैं कि आखिर ये nipah virus है क्या।
nipah virus की अगर बात करें तो एक तरह का ये एक वायरल इन्फेक्शन है और इसमें जो सिम्टम्स आते हैं वो आते हैं जैसे बुखार, खांसी, सिर दर्द और सांस लेने में थोड़ी दिक्कत, इस तरह के समस्या यहाँ पर देखने को मिलती है। और जिन भी लोगों को अभी तक nipah virus हुआ है, अभी तक हमने देखा कि जिन लोगों को पास में nipah virus हुआ है 50 से 75 परसेंट जो लोग हैं उनकी मृत्यु हो गई है, यानी कि हाई एक फर्टिलिटी रेट इसका, मोर्टेलिटी रेट इसका काफ़ी हाई है। तो यहाँ पर यह चिंता का विषय है, ऐसे वायरस आगे पॉपुलेशन में और ना फैलें। और अगर बात यहाँ पर करें ये किस प्रकार का वायरस है, ये आरएनए वायरस है। ये आरएनए वायरस क्या होता है ये भी देख लेंगे। उसके अलावा यहाँ पर अगर बात करें ये कैसे फैलता है, ज़्यादातर ये चमगादड़ से फैलता है। वो चमगादड़ जो फ्रूट खाती है और उसके फ्रूट कंटेमिनेशन की वजह से ये इंसान में ट्रांसफर हो जाता है। उसके अलावा ये वायरस सिर्फ चमगादड़ नहीं बल्कि सुअर यानी कि पिग से भी फैलता है। तो यहाँ पर पेपर में स्टेटमेंट बना के दे सकता है कि nipah virus जो है वो ह्यूमन में ट्रांसफर किससे होता है, सिर्फ बैट के थ्रू होता है। जी नहीं, वो सुअर यानी कि पिग के थ्रू भी हो सकता है, ठीक है। तो nipah virus बैट और पिग दोनों को इन्फेक्ट करता है और फिर इससे ह्यूमन में ट्रांसमिशन इसका हो सकता है। अगर बात करें यहां पर वायरसेस की, तो आप यहां पर देख सकते हैं यह है nipah virus. Nipah virus को अगर आप देखेंगे तो अगर आप कोरोना वायरस को भी देखेंगे वो भी इस तरह से आपको देखने को मिलेगा, ठीक है, कोरोना वायरस भी। यहां पर अगर बात करें ये एक तरह से प्रोटीन स्ट्रक्चर होता है वायरस का, जिसको कैप्सिड कहते हैं, जिसके अंदर आपको देखने को मिलेगा कि भाई यहां पर एक जेनेटिक मटेरियल होता है वायरस का। यही सबसे काम की चीज है। वायरस क्या, वायरस क्या करेगा, कितना घातक है, ये सारी बातें इसी जेनेटिक मटेरियल के अंदर लिखी होती हैं। जैसे इंसान का जेनेटिक मटेरियल क्या होता है, इंसान का जेनेटिक मटेरियल है डीएनए। इंसान की सारी जानकारी, इंसान के शरीर की सारी चीजें कहां पर मिलेगी आपको, इंसान के डीएनए में। उसी तरह से वायरस जो है, वायरस के अंदर भी आपको या तो डीएनए मिल सकता है या फिर आरएनए मिल सकता है, ठीक है, राइबोन्यूक्लिक एसिड या फिर डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड। डीएनए जो होता है उसका स्ट्रक्चर इस तरह से डबल हेलिकल होता है। आरएनए जो होता है वो सिंगल एक धागे की तरह होता है। आरएनए सिंगल धागे की तरह होता है, इसीलिए ये अनस्टेबल होता है। डीएनए जो है डबल हेलिकल स्ट्रक्चर होता है, आपस में जुड़े हुए होते हैं, तो ये थोड़ा स्टेबल होता है। यहां पर इसके अंदर बदलाव उतनी जल्दी जल्दी नहीं होते हैं, जबकि आरएनए में के अंदर बदलाव बहुत फास्ट हो सकते हैं। इसलिए आप देखेंगे क्योंकि कोरोना वायरस एक आरएनए बेस्ड वायरस था, इसलिए इसके अंदर कई बदलाव हुए जल्दी जल्दी, और इसके कई सारे वेरिएंट आपने देखे कि delta variant, delmicron variant, Omicron variant, उसके अलावा और पता नहीं कितने सारे वेरिएंट कोरोना वायरस के देखने को मिलते हैं। उसी तरह से ये जो वायरस है nipah virus, ये भी एक आरएनए वायरस है। इसका जेनेटिक मटेरियल डीएनए नहीं है बल्कि आरएनए है। और एक वायरस का जेनेटिक मटेरियल जरूरी नहीं है कि हर बार आरएनए ही होगा, उसका जेनेटिक मटेरियल डीएनए भी हो सकता है, यानी कि उसकी सारी जानकारी आपको इसके जेनेटिक मटेरियल में मिलेगी। और nipah virus का है आरएनए, ठीक है। तो ये इसका स्ट्रक्चर है, ठीक है। अब अगर बात करें यहां पर वायरस को हमारे शरीर के अंदर एंटीबॉडीज जो हैं वो किल करती हैं। तो हमें जरूरत है एंटीबॉडीज की हमारे शरीर में, ताकि कोई बाहर से अगर वायरस आए तो उसको एंटीबॉडीज खत्म कर पाए। तो आखिर ये एंटीबॉडीज होती क्या हैं? तो एंटीबॉडीज को हम इम्यूनोग्लोबिन्स भी कहते हैं। ये एक तरह के प्रोटीन्स होते हैं, ये एक तरह के प्रोटेक्टिव प्रोटीन्स होते हैं जो हमारे शरीर को प्रतिरोधक क्षमता देते हैं। बाहर से कोई वायरस बैक्टीरिया कुछ आता है तो उसको डिस्ट्रॉय करते हैं हमारे शरीर के अंदर, ठीक है। और हमारा इम्यून सिस्टम इसी के थ्रू काम करता है, इससे हमारा इम्यून सिस्टम बिल्ड होता है, ठीक है। और जो फॉरेन पार्टिकल हमारे शरीर में आता है, चाहे वो वायरस हो, बैक्टीरिया हो, कुछ भी एक्स वाई जेड हो, बाहर से आई हुई कोई ऐसी चीज जिसको हमारा शरीर ये पहचानता है कि भाई बाहरी कोई चीज है, बाहरी कोई सब्सटेंस पार्टिकल है, तो उसे कहा जाता है antigen. यानी कि antigen क्या है? बाहर से आने वाली कोई चीज, और एंटीबॉडी क्या है? हमारे शरीर की ऐसा, हमारे शरीर के अंदर ऐसे पार्टिकल जो इस antigen यानी कि फॉरेन पार्टिकल से लड़ेंगे। अब अगर बात करें पेपर में कभी भी आपसे क्वेश्चन, देखिए पेपर अब थोड़ा सा टेक्निकल साइड में भी UPSC कई बार क्वेश्चन पूछ लेता है और बेसिक टेक्निकलिटीज आपको पता होनी चाहिए। जैसे अभी हमने पढ़ा वायरस डीएनए और आरएनए बेस्ड दोनों हो सकता है। यहां पर बेसिक टेक्निकलिटी ये है कि एक एंटीबॉडी का स्ट्रक्चर कैसा होता है। तो एक एंटीबॉडी वाई शेप की, एक वाई शेप का प्रोटीन होता है। तो एक तरह से वाई शेप आप देख सकते हैं एंटीबॉडी की। अब एंटीबॉडी में क्या होता है, एंटीबॉडी के ये जो आप हिस्से देख रहे हैं, यहां पर आपको कुछ ऐसा स्ट्रक्चर दिखेगा जैसे ता, ताले में चाबी फिट हो जाती है, उसी तरह से यहां पे स्ट्रक्चर होता है। ये जो स्ट्रक्चर होता है यहां पे कोई ऐसा डिजाइन बना होता है जिसमें antigen जो है आके फिट हो सकता है। आप देख सकते हैं, आप देख सकते हैं antigen की ये शेप और ये शेप, ये कहां पर, यहां पर आके फिट हो सकती है। तो ये जो फिट होते हैं इस तरीके से आकर लॉक एंड की की तरह, यही क्या करते हैं, इनको रोकते हैं। यानी कि ये जो antigen है बाहर से आया है, हमारे सेल पे, हमारे शरीर के, हमारे बॉडी के सेल्स पर जाके अंदर नहीं चिपकेगा, वो कहां पर चिपक जाएगा, एंटीबॉडीज पे, और एंटीबॉडीज फिर इसको डिस्ट्रॉय कर देंगी। तो वाई शेप होता है और यहां पर खास जो साइट होती है ये antigen से चिपकती है जाकर, ठीक है। अब यहां पर अगर बात करें कैसे काम करती हैं एंटीबॉडीज, तो आखिर एंटीबॉडीज बनती भी कैसे हैं। दरअसल हमारे शरीर में जब भी कोई फॉरेन पार्टिकल आता है और हमारा शरीर के अंदर वैसा पार्टिकल पहले कभी नहीं रहा, तो हमारा शरीर उसको पहचानता है ये फॉरेन पार्टिकल है, और फिर ऐसे में सिग्नल जाता है, ऐसे में जो फॉरेन पार्टिकल है उसके थ्रू सिग्नल जाता है व्हाइट ब्लड सेल्स को। और आपको पता है कि भाई व्हाइट ब्लड सेल्स जो हैं हमारे शरीर को इम्यूनिटी प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। तो यहां पर व्हाइट ब्लड सेल्स जो हैं इनको बी लिम्फोसाइट्स भी कहते हैं, और ये एंटीबॉडीज प्रोड्यूस करते हैं antigen से लड़ने के लिए। जैसे ही बाहरी antigen, बाहरी पार्टिकल आता है, हमारे बी सरफेस, बी सेल्स के सरफेस पर जाकर चिपकता है। बी सेल्स क्या होते हैं? व्हाइट ब्लड सेल्स का ही एक पार्ट है जो कि एंटीबॉडीज प्रोड्यूस करते हैं। तो व्हाइट ब्लड सेल से ही आपको क्या मिलते हैं, बी सेल, और बी सेल एंटीबॉडीज प्रोड्यूस करते हैं। याद रखेंगे, पेपर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट।
पेपर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है। पेपर में पूछ लेगा, स्टेटमेंट बना के दे देगा कि बी सेल्स जो हैं या B lymphocytes, these are white blood cells, या फिर बोल देगा कुछ और टाइप के ब्लड सेल्स बोल देगा, कुछ और टाइप के सेल्स के नाम दे देगा, लेकिन व्हाइट ब्लड सेल्स हैं ये याद रखने हैं और ये हमें एंटीबॉडीज प्रोवाइड कराते हैं। तो जैसे ही antigen व्हाइट ब्लड सेल्स के बी सेल्स जो हैं उनके सरफेस पे जाके चिपकता है, वैसे ही बी सेल जो है ये डिवाइड होने लग जाते हैं और मैच्योर होने लग जाते हैं। और इनमें से कुछ जो बी सेल हैं जो मैच्योर हो जाते हैं, फिर वो क्या करते हैं, बहुत सारी लाखों करोड़ों एंटीबॉडीज रिलीज करते हैं शरीर के अंदर। जैसे फॉर एग्जांपल यहां पर आप देख सकते हैं ये एक बैक्टीरिया है, ठीक है, वायरस भी हो सकता था, फॉरेन पार्टिकल है, antigen कहा गया, हमारे शरीर में एंट्री लेता है। जैसे ही एंट्री लेता है और इसका सिग्नल ट्रांसफर होता है किसको, बी सेल्स को। तो बी सेल्स क्या करते हैं, बी सेल्स आप देख सकते हैं कितनी सारी करोड़ों लाखों एंटीबॉडीज रिलीज कर रहे हैं और ये एंटीबॉडीज आप देखिए जाकर चिपक रही हैं किनके ऊपर, वायरस या बैक्टीरिया के ऊपर सरफेस पे, ताकि ये हमारे शरीर के जो सेल्स हैं उनसे ना चिपक पाए, उनसे बाइंड ना कर पाए। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि अगर कोरोना वायरस को देखेंगे, कोरोना वायरस का अगर आप केस देखेंगे तो कोरोना वायरस के ये जो स्पाइक प्रोटीन्स हैं, कोरोना वायरस की जो स्पाइक प्रोटीन्स हैं ये क्या करते थे, इनकी शेप ऐसी थी, आप देखिए इनकी शेप ऐसी है, ठीक है, कोरोना वायरस के स्पाइक प्रोटीन की शेप ऐसी है और हमारा जो सेल है, ह्यूमन बॉडी के जो सेल्स हैं उनके ऊपर ये एस टू प्रोटीन्स आपको देखने को मिलेगा, एस टू रिसेप्टर। तो हमारे शरीर के जो सेल्स हैं उनके ऊपर इस प्रकार के रिसेप्टर्स लगे हैं, कोरोना वायरस के ऊपर इस प्रकार के स्पाइक प्रोटीन है। ऐसे में क्या होता है, दोनों की शेप मैच करती है, ये हमारे शरीर के सेल्स की शेप है, इधर से कोरोना वायरस की। अब ये आके लॉक एंड ताले और चाबी की तरह चिपक सकते हैं और ऐसे में कोरोना वायरस जो है क्या करता है, यहां से आके चिपक जाएगा इसके ऊपर और अपना जो आरएनए है वो हमारे सेल के अंदर ट्रांसफर कर देगा शरीर में, और फिर इसका आरएनए हमारे शरीर में और ज्यादा वायरसेस बनाएगा और ज्यादा कोरोना वायरस को जन्म देगा, ठीक है। तो ये फंक्शनिंग थी। लेकिन अगर आप कुछ ऐसा मैकेनिज्म ले आए कि ये जो इसकी बाइंडिंग साइट है जहां से जाके चिपकता है कोरोना वायरस हमारे शरीर के सेल में, अगर आप उस पर कुछ और चिपका दें, यानी कि उसकी बाइंडिंग साइट को आप इनएक्टिव कर दें, वो कैसे हो सकता है, एंटीबॉडीज के थ्रू। एंटीबॉडीज क्या करती हैं, एंटीबॉडीज देखिए वाई शेप की है, ठीक है, वाई शेप की है, और इनके पास भी ऐसा ही लॉक एंड की की तरह, लॉक एंड की की तरह इनके पास भी यहां से चिपकने का मैकेनिज्म है। और जैसे कोरोना वायरस की शेप है वैसे ही इनके पास भी शेप है, तो ये क्या करते हैं, कोरोना वायरस के स्पाइक प्रोटीन पर जाकर जाकर चिपक जाते हैं और फिर कोरोना वायरस की जो एंटीबॉडी, जो कोरोना वायरस की जो साइट है चिपकने वाली, वो फिर फ्री नहीं रहती हमारे सेल से चिपकने के लिए। तो ऐसे में अब कोरोना वायरस हमारी बॉडी से, सेल से नहीं चिपक पाएगा और ये इनएक्टिव एक तरह से हो जाता है, किसी काम का वायरस फिर नहीं रहता है, हमें नुकसान नहीं पहुंचा पाएगा। अगर ये चिपक जाता है इन रिसेप्टर से, जिसको एस टू रिसेप्टर कहते हैं हमारे शरीर के, तो फिर यहां पर वायरस ये ट्रांसफर कर देता और ऐसे में और कोरोना वायरस हमारे शरीर में बनने लग जाते।
उसी तरह से आप देख सकते हैं यहां पर अगर आप एंटीबॉडीज बनाएंगे nipah virus के अगेंस्ट तो वो क्या करेगा, ये जो चिपकने वाली साइट्स हैं, ठीक है, जिनको ग्लूकोप्रोटीन्स कहते हैं, ये जो जी अटैचमेंट प्रोटीन है, ये जाके हमारे सेल से चिपकेगा। आप क्या करिए, सेल से चिपकने से पहले ही इस पे कोई एंटीबॉडीज चिपका दीजिए। कोई एंटीबॉडी यहां पर आकर चिपक जाएगी तो फिर ये हमारे शरीर के सेल से नहीं चिपक पाएगा और फिर उस तरह से अपने आप को आगे और रिप्रोड्यूस नहीं कर पाएगा। ये तो थी एंटीबॉडीज जो हमारे शरीर में नेचुरली बनी, कैसे, बी सेल्स की मदद से। अब बात करते हैं monoclonal antibodies आखिर क्या होती हैं। तो monoclonal antibodies एक ऐसी प्रोटीन होते हैं, ऐसी एंटीबॉडीज होती हैं जो कि मिमिक करती है किसकी तरह, रियल एंटीबॉडीज की तरह, और इनको लेबोरेटरीज में बनाया जाता है। यानी कि monoclonal antibody कुछ नहीं है, एक एंटीबॉडी है जो कि हमारे शरीर की ओरिजिनल एंटीबॉडी की तरह बिहेव करती हैं, लेकिन उनको लेबोरेटरी में प्रिपेयर किया जाता है, इंसानों द्वारा द्वारा प्रिपेयर किया जाता है, ताकि हमें डिजीजेस जो हैं उनके अगेंस्ट प्रोटेक्शन मिलती रहे। मान लीजिए आपके शरीर जो है, आपके शरीर ने कभी देखा ही नहीं कि भाई इस प्रकार का, आ, इसके आ, प्रकार का कोई वायरस है और ये आपके शरीर को नुकसान भी पहुंचाने लग गया, और आपके जो सेल्स हैं वो तब तक उस प्र, उतनी मात्रा में एंटीबॉडीज प्रोड्यूस ही नहीं कर पा रहे हैं। या फिर जैसी एंटीबॉडीज जैसी एंटीबॉडीज चाहिए, मान लीजिए अब अगर आपको वायरस इस टाइप का वायरस है, आपके एंटीबॉडी में चिपकने वाली साइट भी इसके जैसी होनी चाहिए, ठीक है, लेकिन आपके शरीर को पता ही नहीं है कि इसकी जो साइट है वो कैसी है, ठीक है, तो आप किस प्रकार की एंटीबॉडी रिलीज करेंगे। हो सकता है ऐसी एंटीबॉडी रिलीज हो जो आपके वायरस या बैक्टीरिया से चिपक ही ना पाए, उसको निष्क्रिय कर ही ना पाए। तो ऐसे में यहां पर जरूरी हो जाता है खास प्रकार की एंटीबॉडीज लैब में बनाई जाए जो कि उस वायरस को डिस्ट्रॉय कर सके। ऐसी एंटीबॉडीज लैब में बना के फिर आपके शरीर में डाली जाए तो फिर आपको इम्यूनिटी मिल सकती है। तो यहां पर अगर बात करें तो कहता है स्पेसिफिकली डिजाइन की जाती है टारगेट करने के लिए सर्टेन antigen, यानी कि जिस प्रकार का antigen है अगर शरीर वैसी एंटीबॉडी नहीं बना रहा है तो आप क्या कर सकते हैं, आप लैब में बना सकते हैं और वो कही जाएगी monoclonal antibody. और इसके लिए यहां पर नील्स जॉर्जेस और सेरेस से, से, सीजर को यहां पर 1984 में, यानी कि तीन इंपॉर्टेंट साइंटिस्ट जो हैं इनको 1984 में नोबेल प्राइज इसके लिए मिल चुका था। तो नई टेक्नोलॉजी बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट टेक्नोलॉजी अब ये यहाँ पर यूज में आ रही है। अब ये सवाल उठता है कि इन टेक्नोलॉजी को कैसे बनाया, इस टेक्नोलॉजी, ये जो monoclonal antibodies हैं इनको कैसे बनाया जाता है। तो यहाँ पर पेपर में क्वेश्चन पूछ सकता है कभी भी आपके ऊपर, आपको पता होना चाहिए रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी की मदद से अब यहाँ पर फिलहाल बनाया जाता है, ठीक है। तो अभी फिलहाल जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है जिसका इस्तेमाल होता है monoclonal antibodies बनाने के लिए, वो है रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी, ठीक है। तो रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी क्या होती है ये आपको पहले पता होना चाहिए, पेपर के अंदर कभी भी आपसे पूछ सकता है और एक बार क्वेश्चन आ भी चुका है। अगर बात करें यहां पर डीएनए आप लेते हैं किसी, जो भी आपको डीएनए खास प्रकार का चाहिए, ठीक है।
मान लीजिए आप किसी एक खास प्रकार का डीएनए लेते हैं और उसका कुछ हिस्सा आप लेते हैं, इधर से आपने क्या करा, एक बैक्टीरिया सेल लिया, बैक्टीरिया का डीएनए आपको दिखेगा सर्कुलर, ये बैक्टीरिया का डीएनए है सर्कुलर, ठीक है, जैसे इंसान का हमने देखा इस प्रकार से था, वायरस का भी आरएनए देखा हमने, बैक्टीरिया का कुछ कुछ डीएनए आपको ऐसे दिखेंगे, प्लाज्मिड इनको बोलते हैं, सर्कुलर डीएनए मतलब प्लाज्मिड या फिर प्लाज्मिड मतलब सर्कुलर डीएनए। तो आपने बैक्टीरिया का डीएनए लिया, बैक्टीरिया के डीएनए में से कुछ हिस्सा आपने काट दिया और जो बाहरी आपने डीएनए लिया था, किसी भी कोई सा भी और सा डीएनए बाहर से लेकर आए और बैक्टीरिया के डीएनए में आपने फिट कर दिया। अब जो ये नया डीएनए बन गया है इसके अंदर आपको बैक्टीरिया का डीएनए भी मिलेगा, साथ में जो बाहर से आपने डीएनए फिट करा वो भी मिल गया। अब आपने पूरा डीएनए वापस डाल दिया बैक्टीरिया के अंदर और अब जो बैक्टीरिया नए बैक्टीरिया बनाएगा उसके अंदर कौन से डीएनए होंगे, उसमें वो डीएनए होंगे जो आपने कॉम्बिनेशन तैयार किया था बाहरी डीएनए का और बैक्टीरिया के डीएनए का, और इसे कहते हैं रिकॉम्बिनेंट टेक्नोलॉजी। अब ये जो नए वायरस बैक्टीरिया बनेंगे, ये जो नए बैक्टीरिया बनेंगे, हो सकता है इनका बिहेवियर कुछ थोड़ा अलग हो। जैसे कि अगर बात करें यहां पर हो सकता है इनमें कुछ अलग बिहेवियर हो। जैसे कि अगर बात करें, आपने देखा कि मच्छरों को कंट्रोल करने के लिए भी जेनेटिक टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल, जेनेटिक इंजीनियरिंग का इस्तेमाल किया जाना जा रहा है, जिसके अंदर बाहर से एक जीन इंट्रोड्यूस कर दिया है मच्छरों के अंदर, जिससे मच्छर जब आगे रिप्रोडक्शन करेंगे, मच्छर जब रिप्रोडक्शन करेंगे तो वहां पर नए जो उनके बच्चे हैं वो पैदा नहीं हो पाएंगे। तो ऐसे में ऐसा डीएनए डाल दिया है मच्छरों के अंदर कि मच्छर रिप्रोड्यूस नहीं कर पाएंगे। तो इस तरह की आप कुछ कुछ फीचर जो है डीएनए के थ्रू डाल सकते हैं बैक्टीरिया, वायरस, अलग अलग ऑर्गेनिजम्स में। इसके अलावा आपने देखा होगा कि भाई जीएम मस्टर्ड, ठीक है, जीएम मस्टर्ड, ये सब क्या है, ये जेनेटिक इंजीनियरिंग के द्वारा बनाई गई फसलें हैं, ठीक है, जी जीएम जेनेटिकली मॉडिफाइड जो क्रॉप्स हैं, जैसे कि ब्रिंजल हो गया, कॉटन हो गया, जीएम मस्टर्ड हो गया, ये सारी चीजें न्यूज में रहती हैं। तो रिकॉम्बिनेंट टेक्नोलॉजी का मतलब सिंपल सिर्फ इतना है कि बाहर से एक डीएनए आपने लिया, उसको आपने किसी जिस भी डीएनए में आप थोड़ा बदलाव करना चाहते हैं उसके साथ मिक्स करा और पूरे डीएनए को आपने एक होस्ट सेल यानी कि यहां पर बैक्टीरिया में डाल दिया, और अब ये बैक्टीरिया जब आगे नए बैक्टीरिया बनाएगा, रिप्रोड्यूस करेगा, तो उसमें जो डीएनए होगा वो वो वाला डीएनए होगा जो एक कॉम्बिनेशन से बना है। उसी तरह से यहां पर इस्तेमाल किया गया, यहां पे क्या किया गया, यहां पर एक जीन लिया गया एंटीबॉडीज बनाने के लिए, यहां पर एक जीन लिया गया, कौन सा जीन, वो जीन लिया जो कि क्या करता है, एंटीबॉडी का बाइंडिंग रीजन बनाता है बी सेल के अंदर। तो बी सेल जो है, बी सेल जो है, आप देखिए यहां पर बी सेल जो है, बी सेल जो है, बी सेल का एक ऐसा जीन लिया गया, भाई सेल के अंदर डीएनए होगा, तो बी सेल के अंदर से ऐसा जीन लिया गया जो कि किस चीज को तैयार करता है, बाइंडिंग साइट बनाता है, बाइंडिंग साइट। तो बाइंडिंग साइट बनाने वाला जीन आपको मिल गया, ठीक है। अब बाइंडिंग साइट बनाने वाला जीन आपको मिल गया और आप कैसी बाइंडिंग साइट बना सकते हैं यह भी आप डिसाइड कर सकते हैं कुछ उसके अंदर बदलाव करके लेबोरेटरी में। तो आप क्या कर सकते हैं, आप बी सेल से आपने जीन निकाला, वो जीन जो एक खास प्रकार की बाइंडिंग साइट क्रिएट करेगा एंटीबॉडी की, ठीक है। चलिए, और फिर आपने क्या करा, उस जीन को इंट्रोड्यूस कर दिया एक होस्ट सेल के अंदर। जैसे वहां पर बैक्टीरिया एक होस्ट सेल था, यहां पर भी आप होस्ट सेल यानी कि ह्यूमन सेल के अंदर भी आप इंट्रोड्यूस कर सकते हैं, ठीक है, बैक्टीरिया में भी कर सकते हैं, ह्यूमन सेल में भी कर सकते हैं। तो एक होस्ट सेल के अंदर इंट्रोड्यूस कर दिया बी सेल का जेनेटिक मटेरियल। अब ये होस्ट सेल क्या करेगा, ये होस्ट सेल क्या करेगा, उस मटेरियल का इस्तेमाल करके कई सारी एंटीबॉडीज बनाएगा। और ये एंटीबॉडीज कैसी बनेंगी, वैसी जैसी आपने जीन जब इंट्रोड्यूस किया था तब चाही थी कि भाई इस प्रकार की बाइंडिंग साइट हो। और ये कई सारी लार्ज एंटीबॉडीज क्रिएट करेगा, बहुत सारी एंटीबॉडीज, और फिर आप इन एंटीबॉडीज को एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं, प्यूरिफाई करके, और फिर इस्तेमाल कर सकते हैं इंसान के शरीर में डालने के लिए। तो आपने लैब में किस तरह से एंटीबॉडीज बनाई, बी सेल के ही जेनेटिक मटेरियल से बैक्टीरिया में डाला, बैक्टीरिया सेल ने या फिर मैमेलियन सेल ने फिर वहां से बनाई एंटीबॉडीज, उस एंटीबॉडीज को आपने इंसान के शरीर में डाला और अब वो वायरस से फाइट करेंगी, ठीक है। तो ऐसी ही monoclonal antibody जो कि nipah virus के अगेंस्ट फाइट करने के लिए तैयार हुई है वो है M one zero two point four. Paper में पूछ सकता है कि भाई एम एक सौ दो पॉइंट चार आखिर है क्या, इस तरह से आपसे पूछ सकता है, तो आपको पता होना चाहिए monoclonal antibody है। इस तरह के टर्म बेस्ड क्वेश्चन प्रीलिम्स में पूछना बहुत अच्छा लगता है एग्जामिनर को कि भाई ये क्या है, ये कोई एस्टेरॉइड का नाम है, ये कोई नया बैक्टीरिया मिला है, या फिर ये खास प्रकार की कोई एंटीबॉडी है, ठीक है, या फिर किस चीज से जुड़ा हुआ है। एंटीबॉडी भी नहीं लिखेगा, हमारे शरीर की इम्यूनिटी से जुड़ा हुआ है, स्पेस साइंस से जुड़ा हुआ है, नए वायरस से जुड़ा हुआ है, इस तरह से पूछ लेगा। तो ये एंटीबॉडी जो आप देख रहे हैं monoclonal antibody है, रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी से बनी है। साथ में अभी इसको मंजूरी नहीं मिली है फुल फ्लेज इस्तेमाल करने की जनरल पॉपुलेशन में, इसलिए अभी इसके फेज वन क्लिनिकल ट्रायल ही कंप्लीट हुए हैं, यानी कि बहुत थोड़े लोगों में ही इसका टेस्ट किया गया है। और अभी अब आप कहेंगे कि भाई जब थोड़े लोगों में टेस्ट किया गया है तो सरकार ने तो भारत की मंजूर दे दी मंजूरी दे दी है monoclonal antibody इस्तेमाल करने के लिए। तो सरकार ने जो मंजूरी दी है अभी अभी इसकी मंजूरी दी जाती है कंपैशनेट यूज बेसिस पे। अब ये टर्म भी एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको पता होनी चाहिए, क्योंकि कंपैशनेट यूज बेसिस का मतलब है कि किसी व्यक्ति को आप तब ऐसी दवाई देते हैं जो कि अभी तक टेस्ट नहीं की गई है, अप्रूव नहीं है। कब देते हैं? जब उस व्यक्ति के पास ट्रीटमेंट का कोई और ऑल्टरनेटिव ना हो, यानी कि उस व्यक्ति के पास ट्रीटमेंट का कोई और ऑल्टरनेटिव नहीं है, कोई और दवाई मौजूद नहीं है, कोई और ऑप्शन ही नहीं है, तो ऐसे में उस व्यक्ति को स्ट्रिक्ट कंडीशंस के अंदर मॉनिटर करके कंपैशनेट यूज बेसिस पर वो दवाई दी जाती है जो अभी तक ऑथोराइज नहीं है, क्योंकि कोई और ऑप्शन अवेलेबल नहीं है। तो यहाँ पर कंपैशनेट यूज बेसिस पर अभी सरकार मंजूरी इसको देती है और इसलिए इसका इस्तेमाल करके देखा जा रहा है, क्योंकि फेटेलिटी रेट बहुत हाई है, वरना पचहत्तर पचास से पचहत्तर परसेंट लोग लोगों की मृत्यु हो जाएगी अगर कंपैशनेट यूज बेसिस का भी इस्तेमाल करके देख लेते हैं एक बार। तो यहीं पे सरकार ने इसलिए monoclonal antibody का इस्तेमाल करने की मंजूरी दी है। और क्या होती हैं ये सारी बातें हमने यहाँ पर समझ ली हैं, ठीक है। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, स्पेशल क्लासेस में आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं, साथ में प्लस कोर्सेज में भी जुड़ सकते हैं। छठी से बारहवीं तक की एनसीईआरटी बहुत डिटेल में कवर की है। Unacademy का कोई सा भी कोर्स खरीदने के लिए कोड लगाएंगे S M K live. S M K live अगर आप कोड लगाते हैं तो आपको Unacademy के कोर्सेज पर 50% तक डिस्काउंट मिल सकता है। मेगा एक्सटेंशन ऑफर चल रहा है, जितने भी आप कोर्सेज खरीदेंगे सब पे आपको यहां पर एक्सटेंडेड मंथ्स यानी कि आगे और फ्री मंथ देखने को मिलेंगे। साथ में यहां पर आपके पास अभी सिर्फ प्रीलिम्स के लिए बहुत कम समय बचा है, तो आप देख सकते हैं प्रयास बैच है 2024 के लिए तैयारी करवाने के लिए जीरो से फाउंडेशन से, इसको देख सकते हैं, कोड यहां पर रहेगा SMKLIVE। उसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं लक्ष्य बैच है हिंदी हिंदी मीडियम के दोस्तों के लिए, वो भी यहाँ पर देख सकते हैं। One on one mentorship, pre और मेंस की टेस्ट सीरीज दोनों का एक्सेस मिलेगा SMKLIVE कोड लगाएंगे तो, ठीक है। उसके अलावा 2025 का फाउंडेशन बैच है, यहाँ पर भी आपको वन ऑन वन मेंटोरशिप और वन ऑन प्री और मेंस की टेस्ट सीरीज मिलेगी। अगर SMK कोड लगाएंगे तो साथ में डिस्काउंट भी मिलता है। और अल्ट्रा कॉम्बैट टेस्ट यहां पर 24 सितंबर को होने वाला है, भूलेंगे नहीं। अपने सभी दोस्तों को बताएंगे कि भाई 10 करोड़ तक के प्राइसेस आपको मिल सकते हैं, 100% स्कॉलरशिप मिल सकती है। यहां पर आप देख सकते हैं Unacademy में जाकर आज ही एनरोल करेंगे और कोड लगाएंगे SMKLIVE, ठीक है। चलिए, और ऑफलाइन सेंटर भी दिल्ली में खुल चुका है, इसको आप देख सकते हैं। जो भी ऑफलाइन स्टडीज को प्रेफर करते हैं, दिल्ली में ऑफलाइन सेंटर आ चुका है, बहुत अच्छी बात है। और कोड वही रहेगा SMKLIVE। चलिए, जाने से पहले एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि जिसका जवाब आप बड़ी आसानी से दे देंगे, 2021 में पूछा गया है। कहता है एस टू का मतलब क्या है। अब आप देखिए एस टू पूछ लिया इसने, कल को आपसे सीधा सीधा पूछ लेगा कि भाई एम एम एक सौ दो पॉइंट चार का मतलब क्या है, पूछ लेगा, कोई इस पे बड़ी बात नहीं है। ऐसे कई बार क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो यहां पर आपको पता होना चाहिए कि इसका मतलब क्या है। बहुत आसान है, हम डिस्कस भी कर चुके हैं इसका आंसर। बताएंगे मुझे कमेंट बॉक्स में इसका आंसर। और वीडियो अच्छी लगी तो दोस्तों वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और पढ़ते रहेंगे। अपना ख्याल रखेंगे। जय हिंद दोस्तों।